Hello and what's up guys, this is Shukla and you are watching Education Side. Guys, आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ CSAB 2020 के बारे में, सेंट्रल सीट एलोकेशन बोर्ड 2020। तो इस वीडियो में मैं आपको JoSAA काउंसलिंग के बाद जो CSAB की काउंसलिंग होती है, स्पेशल राउंड की काउंसलिंग होती है, इसके बारे में कंप्लीट डिटेल्स देने वाला हूँ। CSAB की काउंसलिंग हम सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि अगर आपकी रैंक थोड़ा सा ऊपर जा रही है या फिर जोसा में आपको एक अच्छा कॉलेज नहीं मिल पा रहा है, तो CSAB की काउंसलिंग अगर आप सही तरीके से करते हो तो आपको बहुत बढ़िया कॉलेज मिल जाता है आपकी उसी हाई रैंक पे। तो इस वीडियो में मैं आपको CSAB 2020 के बारे में कंप्लीट डिटेल्स यानी ए से लेके जेड तक की कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। थोड़ा सा पेशेंस रख के अगर आप इस वीडियो को कंप्लीट देख लोगे तो आपको CSAB के बारे में कोई भी डाउट नहीं रहने वाला है। तो सबसे पहले मैं आपको CSAB के बारे में कुछ बेसिक डिटेल्स दे देता हूँ। तो जो CSAB है, सेंट्रल सीट एलोकेशन बोर्ड, ये बेसिकली एक एजेंसी है। जैसे NTA होता है नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, जोसा होता है जॉइंट सीट एलोकेशन अथॉरिटी, इसी तरह CSAB भी एक एजेंसी है। जोसा के थ्रू आपको एडमिशन मिलता है NIT, triple IT, GFTI और IITs में। लेकिन जो CSAB है इसमें IIT पार्टिसिपेट नहीं करती हैं, यानी IIT में जो एडमिशन प्रोसीजर होता है वो जोसा काउंसलिंग में कंप्लीट कर दिया जाता है। इसके बाद वहाँ पे जो सीट वैकेंट रहती हैं वो हमेशा के लिए वैकेंट जाती हैं, यानी वहाँ पे CSAB की काउंसलिंग नहीं करवाई जाती है। लेकिन जो NIT प्लस सिस्टम है, यानी NIT, triple IT और GFTI, इन सभी में जोसा काउंसलिंग के बाद जो सीट वैकेंट रहती हैं, जैसे जोसा 2020 में छः राउंड हो रहे हैं, तो छठे राउंड में जो भी सीट वैकेंट रहेंगे जिन कॉलेजेस में NIT प्लस सिस्टम में, तो वो सब के सब कॉलेज CSAB में पार्टिसिपेट करेंगे और वहाँ पे इनके लिए काउंसलिंग होगी। और CSAB की काउंसलिंग में जो कट ऑफ होते हैं ना, वो जोसा से कहीं ऊपर होते हैं। तो CSAB की काउंसलिंग में 31 NIT, 26 ट्रिपल IT और 29 GFTI पार्टिसिपेट करती हैं। अब मान लो कोई NIT ऐसा है जहाँ पे कोई सीट वैकेंट नहीं रह गई या ट्रिपल IT में कोई सीट वैकेंट नहीं रह गई, तो फिर वो कॉलेज CSAB में पार्टिसिपेट नहीं करेगा, क्योंकि उसकी जो रिक्वायरमेंट है वो ऑलरेडी फुलफिल हो गई है। लेकिन जनरली हर कॉलेज में कोई ना कोई सीट वैकेंट तो रह ही जाती है। CSAB में पार्टिसिपेट हर एक NIT, हर ट्रिपल IT और हर GFTI करता है, ठीक है, वहाँ पे सीट वैकेंट रह ही जाती हैं। इसके बाद जो CSAB की काउंसलिंग है, उसे अगर कोई ऐसा स्टूडेंट है जिसने जोसा काउंसलिंग में पार्टिसिपेट ही नहीं किया, अगर उसका पार्टिसिपेशन नहीं हो पाया जोसा काउंसलिंग में, तो वो स्टूडेंट CSAB की काउंसलिंग में फिर से पार्टिसिपेट कर सकता है। ऐसा कोई निश्चित नहीं है कि अगर आपने जोसा काउंसलिंग नहीं की तो आप CSAB नहीं कर सकते हो, जोसा काउंसलिंग नहीं की तो भी आप CSAB में पार्टिसिपेट कर सकते हो। मान लो कोई ऐसा स्टूडेंट है जिसने जोसा काउंसलिंग में पार्टिसिपेट तो किया लेकिन उसे कोई सीट ही नहीं मिल पाई जोसा की काउंसलिंग में, तो वो स्टूडेंट भी CSAB की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकता है। मान लो कोई ऐसा स्टूडेंट है जिसे जोसा काउंसलिंग में पार्टिसिपेट किया, उसे सीट भी अलॉट हुई लेकिन वो रिपोर्टिंग नहीं कर पाया या फिर सीट एक्सेप्टेंस फ़ीस पे नहीं कर पाया, तो ऐसे सभी स्टूडेंट भी CSAB की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं।
इसके बाद बात करते हैं शेड्यूल की। तो जोसा काउंसलिंग के बाद CSAB counselling start होगी। जोसा की जो काउंसलिंग है वो नवंबर में चल रही है, नवंबर में इसका छठा राउंड है। जैसे ही जोसा काउंसलिंग का छठा राउंड ख़त्म होगा तो फिर 9 से 13 के बीच एनआईटी प्लस सिस्टम के लिए एडमिशन प्रोसीजर चलने वाला है according to JoSAA counselling 2020 schedule. और एनआईटी प्लस सिस्टम में जो एडमिशन प्रोसीजर होता है वो CSAB यानी स्पेशल राउंड के थ्रू कंडक्ट करवाया जाता है। तो जब CSAB के लिए एग्जैक्ट डेट्स आ जाएंगी, यानी आपको कब रजिस्ट्रेशन करना है, चॉइस फिलिंग करनी है, कब आपको फीस पेमेंट करनी है, कब सीट अलॉटमेंट होगा, तो इसके लिए हम एक प्रॉपर वीडियो बना के आपको CSAB के शेड्यूल के बारे में डिटेल्स देंगे, जिससे कि आप अपनी काउंसलिंग सही समय में सही तरीके से कर पाओ। इसके बाद बात करते हैं कि क्राइटेरिया क्या होता है CSAB counselling करने के लिए। तो जो स्टूडेंट जोसा 2020 के लिए एलिजिबल है वो सबके सब स्टूडेंट CSAB की काउंसलिंग के लिए एलिजिबल है, CSAB 2020 में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अभी तक CSAB 2019 में, जोसा 2019 में क्या होता था कि आपको 75% स्कोर करना होता था जनरल, जनरल EWS या OBC वाले बच्चों को, SC, ST और PWD वाले बच्चों को 65% स्कोर करना होता था NIT, triple IT, GFTI और IITs में एडमिशन के लिए। लेकिन 2020 में कोविड के कारण ये जो क्राइटेरिया है वो हटा दिया गया है। अब आपके पास सिर्फ पासिंग सर्टिफिकेट होना चाहिए। अगर आपके पास सिर्फ पासिंग सर्टिफिकेट है, ठीक है, तो आप जोसा और CSAB दोनों में पार्टिसिपेट कर सकते हो और NIT या IIT या फिर ट्रिपल IT, GFTI में एडमिशन ले सकते हो। अगर आपका JEE main clear नहीं है, मान लो कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनका JEE main का कट ऑफ ही क्लियर नहीं है अपनी कैटेगरी का, तो वो सभी बच्चे भी CSAB में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, वो सभी बच्चे जोसा में भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ऐसा कोई इंपॉर्टेंट नहीं है कि अगर आपने अपने कैटेगरी का कट ऑफ क्लियर नहीं किया, यानी आप JEE main क्वालिफाइड नहीं हो, तो आप जोसा या CSAB में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हो। इसके बाद बात करते हैं काउंसलिंग प्रोसीजर क्या होता है। तो काउंसलिंग प्रोसीजर सिंपल सा है। सबसे पहले आपको CSAB के ऑफिशियल Website C S A B dot N I C dot in पे जाके आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। इसके बाद आपको वहाँ पे फ़ी पेमेंट करना होता है, चॉइस फिलिंग करनी होती है, चॉइस लॉक होती हैं, फिर सीट अलॉटमेंट होता है। इसके बाद ऑनलाइन रिपोर्टिंग, आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना होगा, तो रजिस्ट्रेशन CSAB के लिए official website C S A B dot N I C dot in पर करना होगा। CSAB की काउंसलिंग में आप N I T, triple I T और GFTI के लिए ही चॉइस फिलिंग कर सकते हो। और आपको अपना JEE main का जो एप्लीकेशन नंबर है और जो पासवर्ड है, जैसा आपने जोसा में रजिस्ट्रेशन किया था जोसा की वेबसाइट पे, इसी तरह आपको CSAB के लिए भी रजिस्ट्रेशन करना है, सिंपल है। इसके बाद बात करते हैं कि आपको चॉइस फिलिंग कैसे करनी है। तो देखो, जो CSAB की काउंसलिंग है वो लास्ट रास्ता है NIT plus system में एडमिशन के लिए। तो आपको चॉइस फिलिंग बहुत ही सोच समझ के करनी होगी।
और अगर आप मेरा सजेशन माने तो चॉइस फिलिंग करते समय आप उन कॉलेजेस को ऊपर रखें जो कॉलेज आपको आपके रैंक अकॉर्डिंग मिल रहे हैं और जिन कॉलेजेस में आपको एडमिशन चाहिए, क्योंकि CSAB की जो काउंसलिंग है वो लास्ट रास्ता है। और यहाँ पे अगर आप चॉइस फिलिंग में मिस्टेक कर देते हो, यहाँ पे आप अगर एक्सपर्ट की तरह से चॉइस फिलिंग नहीं करते हो तो आपको आपकी रैंक पे कॉलेज मिलना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है और आपका पूरा जो ईयर है ना वो मेरे हिसाब से वेस्ट हो जाता है। तो चॉइस फिलिंग अगर आपको सही तरीके से आती है तो आप CSAB की काउंसलिंग में अगर आपकी रैंक थोड़ा सा लो भी है ना तो भी आप एक अच्छा कॉलेज ले सकते हो, आपको एक अच्छे कॉलेज में एडमिशन मिल सकता है। तो CSAB counselling की चॉइस फिलिंग के लिए अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है, आपसे नहीं हो पा रही है सही तरीके से चॉइस फिलिंग, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे कॉन्टैक्ट डिटेल्स दिए हुए हैं। बेसिकली आपकी जो चॉइस फिलिंग है उसमें हम हेल्प करेंगे। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके ये जो सारी सर्विसेज होंगी वो पेड होंगी, ये बात क्लियर कर दूँ। आपके जो पैसे यहाँ पे लग रहे हैं चॉइस फिलिंग में वो सारे के सारे पैसे वसूल हो जाएंगे, क्योंकि जब हम चॉइस फिलिंग करेंगे, जो हमारे एक्सपर्ट हैं वो चॉइस फिलिंग करेंगे, तो आपको एक अच्छा कॉलेज डेफिनेटली आपकी रैंक पे मिलना ही मिलना है। तो आपके जो पैसे लग रहे हैं वो सारे के सारे वसूल हो जाते हैं। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इसके बाद जो चॉइस लॉकिंग की प्रोसीजर है, अगर आप अपनी चॉइसेस को लॉक नहीं करते तो वो ऑटो लॉक हो जाएंगी, और अगर आप अपनी चॉइसेस को लॉक कर देते हो तो कोई भी मॉडिफिकेशन आपकी लॉक चॉइस में नहीं हो सकता है। तो चॉइस फिलिंग जब आप लोग करना तो उसे एक बार, दो बार, तीन बार रिवाइज कर लेना। अब बात करते हैं कि कितने राउंड होंगे। तो CSAB की काउंसलिंग में जनरली एक या दो राउंड ही कंडक्ट करवाए जाते हैं। josaa counselling में हमेशा 7 राउंड होते थे, लेकिन इस बार 6 राउंड हो रहे हैं। तो हो सकता है कि CSAB 2020 की जो काउंसलिंग हो वो भी एक राउंड में ही कंडक्ट करवाई जाए, ठीक है। तो फिर चॉइस फिलिंग और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है आप लोगों के लिए अगर एक राउंड हुआ तो, ठीक है ना। इसके बाद बात करते हैं कि जब आपको CSAB की काउंसलिंग में सीट अलॉट हो जाएगी, जैसे josaa counselling में आप लोगों को सीट मिल जाती है ना, तो फिर आप लोगों के पास ऑप्शन आता है फ्रीज, फ्लोट या स्लाइड करने का, ठीक है। आपको अंडरटेकिंग देना होता है, बिलिंग सबमिट करनी होती है कि आपको अपनी सीट को क्या करना है, फ्रीज करना है, फ्लोट करना है या स्लाइड करना है। तो फ्रीज, फ्लोट और स्लाइड के जो ऑप्शन होते हैं ये जोसा के तरह ही होते हैं CSAB की काउंसलिंग में भी। अगर आप फ्लोट सेलेक्ट करते हो तो आपको जो कॉलेज मिला है, मान लो नंबर 28 चॉइस मिली है, तो नंबर 28 चॉइस आप एक्सेप्ट करते हो अगर दो राउंड हो रहे हैं CSAB में, ठीक है। अगर एक ही राउंड हो रहा है तब तो फिर आपको अपनी सीट को लेना है या फिर ड्रॉप करना है, ठीक है। और दो राउंड अगर हो रहे हैं तो आप अगर फ्लोट सेलेक्ट करते हो तो जो नंबर 28 चॉइस मिली है उसे आप एक्सेप्ट करते हो। इसके साथ साथ CSAB का जो राउंड 2 है उसमें पार्टिसिपेट करके और 28 के ऊपर की जो चॉइसेस हैं उनमें भी अपनी सीट को अपग्रेड कराना चाहते हो, यानी नेक्स्ट राउंड में भी पार्टिसिपेट करना चाहते हो अगर CSAB की काउंसलिंग दो राउंड में होती है तो।
यहाँ पे एक नया ऑप्शन होता है सरेंडर का, और इस ऑप्शन में बच्चे काफ़ी कंफ्यूज होते हैं। ये जो ऑप्शन होता है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। इसमें भी दो ऑप्शन आते हैं, सरेंडर के अंदर भी दो ऑप्शन होते हैं, surrender and participating in next round and surrender and not participating in next round. यानी सरेंडर करना है और नेक्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट भी करना है, सरेंडर करना है और नेक्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट नहीं करना है। अगर आप surrender and participating in next round में कंसीडर करोगे, उस ऑप्शन को सेलेक्ट करोगे, इसके बाद जो राउंड वन की सीट है वो तो कैंसिल हो गई, वो तो अब आपको नहीं मिलने वाली है, उस सीट का आप क्लेम नहीं कर सकते हो। लेकिन राउंड टू में आपको जो सीट मिलती है वो आपकी फाइनल सीट होगी। तो मेरे हिसाब से ये ऑप्शन बिल्कुल ही वेस्ट होता है, ठीक है ना। इसके बाद surrender and not participating in next round, ये जो ऑप्शन होता है ये यूज़फुल होता है। यूज़फुल इस हिसाब से होता है कि मान लो आपने CSAB में पार्टिसिपेट तो कर दिया, अब CSAB में आपने चॉइस फिलिंग ऐसी कर दी कि आपको ऐसा कॉलेज मिल गया जिसमें आपको एडमिशन नहीं लेना है, ठीक है। अब आपको सीट तो मिल गई है, CSAB का रूल ये कहता है कि अगर आपको सीट मिल गई है तो फिर आपका जो पैसा है वो रिफंड नहीं होगा, है ना, जो आपने रजिस्ट्रेशन के टाइम पे अमाउंट पे किया है वो रिफंड नहीं होगा। तो फिर आप इस ऑप्शन को सेलेक्ट करके surrender and not participating in next round का ऑप्शन सेलेक्ट करके राउंड वन में आप अपने जो पैसे हैं वो रिफंड करा सकते हो। आपको जो सीट मिली है राउंड वन में वो कैंसिल हो जाएगी और आप नेक्स्ट राउंड के लिए कंसीडर नहीं किए जाओगे। इससे क्या होगा कि जो टोटल फीस आपने सबमिट की है रजिस्ट्रेशन के टाइम पे, उसमें फाइव थाउजेंड रुपीज़, जो टोटल फीस का फाइव थाउजेंड रुपीज़ है वो डिडक्ट हो जाएगा। बाकी जो अमाउंट है वो आपको आपके बैंक अकाउंट में रिफंड कर दिया जाएगा। रजिस्ट्रेशन के टाइम पे CSAB में भी एक बैंक डिटेल्स मांगी जाती हैं, जैसे जोसा में मांगा जाता है उसी तरह CSAB में भी बैंक डिटेल्स मांगी जाती हैं। उसी बैंक में आपका जो अमाउंट है वो रिफंड कर दिया जाएगा। इसमें फाइव थाउजेंड रुपीज़ काट लिए जाएंगे। अगर CSAB में कोई सीट ही नहीं मिलती है, राउंड वन में भी नहीं मिली, राउंड टू में भी नहीं मिली, तो फिर आपका जो भी अमाउंट है वो रिफंड हो जाएगा। मान लो एक ही राउंड होता है CSAB का, उसमें सीट नहीं मिलती है तो भी आपका अमाउंट रिफंड हो जाएगा। लेकिन जो सरेंडर का ऑप्शन है ये आपको CSAB की काउंसलिंग में राउंड वन में ही देखने को मिलेगा। अगर दो राउंड में काउंसलिंग हो रही है तो राउंड वन में ही आपको सरेंडर के ऑप्शन देखने को मिलेंगे, क्योंकि राउंड टू में अगर आपको CSAB में कोई सीट मिलती है और आप उस सीट को एक्सेप्ट नहीं कर रहे हो तो फिर आपका जो अमाउंट है, जो आपने रजिस्ट्रेशन के टाइम पे फीस पे की है, वो रिफंड नहीं होने वाली है, ठीक है। अब मैं आपको CSAB के बारे में कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता देता हूँ। वैसे मैंने ऑलरेडी इस वीडियो में सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स CSAB के बारे में कवर कर लिए हैं। CSAB की काउंसलिंग में जब आप चॉइस फिलिंग करते हो तो चॉइस फिलिंग करने के बाद अगर आप उन चॉइसेस को लॉक कर देते हो तो लॉक चॉइस में कोई मॉडिफिकेशन नहीं किया जा सकता है। जैसे जोसा की काउंसलिंग में लॉक चॉइस में आप कोई मॉडिफिकेशन नहीं कर सकते हो, इसी तरह CSAB में भी आप लॉक चॉइस में कोई मॉडिफिकेशन नहीं कर सकते हो।
और CSAB की काउंसलिंग में आपको रजिस्ट्रेशन से लेके फ़ी पेमेंट तक की सारी प्रोसीजर सही तरीके से फॉलो करनी होगी, तभी आप CSAB 2020 के लिए कंसीडर किए जाओगे। बात करते हैं रिपोर्टिंग की, तो CSAB की काउंसलिंग में भी आपको ऑनलाइन रिपोर्टिंग देखने को मिलेगी और ऑनलाइन रिपोर्टिंग का जो सिस्टम है वो मुझे ऑफलाइन से कहीं बेहतर लगा, क्योंकि ऑनलाइन रिपोर्टिंग जो है वो आसान है और काफ़ी जल्दी हो जाती है। ऑनलाइन रिपोर्टिंग में सबसे पहले आपको आपका जो अलॉटमेंट लेटर है, मान लो CSAB के राउंड वन में मुझे कोई सीट मिली तो राउंड वन में उस सीट को मैं देखने जब जाऊंगा CSAB के ऑफिशियल वेबसाइट में, तो वहाँ मुझे पहले अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करना होगा। अलॉटमेंट लेटर जैसे ही मैं डाउनलोड कर लूँगा, इसके बाद मेरे पास ऑप्शन आएगा अंडरटेकिंग सबमिट करने के लिए। उस अंडरटेकिंग में मेरे पास क्या होता है कि मेरे को जो सीट मिली है उसे मुझे क्या करना है, फ्रीज करना है, फ्लोट करना है, स्लाइड करना है या सरेंडर करना है। तो उनमें से कोई भी एक ऑप्शन मैं सेलेक्ट करूँगा। इसके बाद मुझे क्या करना होगा, कुछ डॉक्यूमेंट्स वहाँ पर मांगे जाएंगे, वो अपलोड करने होंगे। अब वो कौन से डॉक्यूमेंट होते हैं ऑनलाइन रिपोर्टिंग में, तो ऑनलाइन रिपोर्टिंग में आपको क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट सबमिट करना होता है, आपको क्लास टेंथ का मार्कशीट या फिर आपको जो बर्थ सर्टिफिकेट है वो सबमिट करना होता है। इसके बाद अगर आपकी कोई कैटेगरी लग रही है, ठीक है, तो आपको कैटेगरी सर्टिफिकेट भी सबमिट करना होगा। ये सारे डॉक्यूमेंट पीडीएफ फॉर्म में अपलोड करने होंगे। इसके बाद अगर आपके पास ओसीआई या पीआईओ कार्ड है तो आपको उसे भी अपलोड करना होगा। इसके साथ साथ मेडिकल सर्टिफिकेट जो है वो हर एक कैटेगरी के स्टूडेंट के लिए कंपलसरी है। मेडिकल सर्टिफिकेट का जो फॉर्मेट है वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसी फॉर्मेट में आपको मेडिकल सर्टिफिकेट बनवा के उसका पीडीएफ बना के जितने भी डॉक्यूमेंट है, चाहे वो ट्वेल्थ मार्कशीट हो, टेंथ मार्कशीट हो, मेडिकल सर्टिफिकेट हो, कैटेगरी सर्टिफिकेट हो, वो सारे के सारे डॉक्यूमेंट पीडीएफ बना के आपको सबमिट करने होंगे CSAB की साइट पर जब आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करने का ऑप्शन आएगा तो। ठीक है, अब बात करते हैं कि जो CSAB की काउंसलिंग है इसमें पार्टिसिपेशन फ़ीस कितनी लगती है। josaa counselling में तो पार्टिसिपेट करते समय आपको कोई चार्ज नहीं पे करना होता है, लेकिन CSAB में पार्टिसिपेशन के लिए आपको फ़ीस पे करनी होती है। अब यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट केस होते हैं, अलग-अलग सिचुएशन में आपको अलग-अलग फ़ीस पे करनी होती है। जैसे अगर कोई स्टूडेंट ऐसा है जिसने जोसा में रजिस्ट्रेशन नहीं किया है, तो अगर वो जर्नल, जर्नल ईडब्ल्यूएस या ओबीसी से है तो उसे छत्तीस हज़ार पाँच सौ रुपये, अगर एस सी एस टी या पीडब्ल्यूडी से है तो उसे सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये पे करने होंगे। फिर अगर कोई स्टूडेंट ऐसा है जिसने जोसा की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट तो किया लेकिन उसे जोसा काउंसलिंग में कोई सीट नहीं मिली, तो उसे भी छत्तीस हज़ार पाँच सौ रुपये जनरल, जनरल ईडब्ल्यूएस या ओबीसी के लिए, एस सी एस टी या पीडब्ल्यूडी से है तो सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये पे करने होंगे। मान लो कोई स्टूडेंट ऐसा है जिसे जोसा काउंसलिंग में सिक्स राउंड में जो सीट मिली थी या फिर सिक्स राउंड तक वो आया और उसे जो सीट मिली वो आईआईटी में थी और अब उसे CSAB में पार्टिसिपेट करना है, तो उस स्टूडेंट को भी छत्तीस हज़ार पाँच सौ रुपये या सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये पे करने होंगे। जबकि उस स्टूडेंट ने जब उसे आईआईटी में सीट मिली तो वो सीट एक्सेप्टेंस फ़ीस तो पे करेगा ही, है ना, तो वहाँ पे उस स्टूडेंट को पैंतीस हज़ार रुपये भी पे करने होंगे, ठीक है। अगर जनरल वाला है या फिर एस सी एस टी वाला है तो पंद्रह हज़ार रुपये। इसके साथ साथ अगर वो आई आई टी की सीट छोड़कर सी एस ए बी में N I T plus system में एडमिशन लेना चाहते हैं तो फिर उसे छत्तीस हज़ार पाँच सौ रुपये या सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये पे करने होते हैं। ये जो केस होते हैं वो जनरली कम आते हैं, ठीक है ना। मान लो कोई स्टू-, ऐसा स्टूडेंट है जिसने जोसा काउंसलिंग की, उसे सीट भी मिल गई और उसे जो सीट मिली है वो सीट वो बनाए रखना चाहता है। मान लो जोसा के सिक्स राउंड में कोई किसी बच्चे को सीट मिलती है और उस सीट को वो बनाए रखना चाहता है, इसके साथ साथ और अच्छी सीट के लिए सी एस ए बी में भी पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, तो उसे भी रजिस्ट्रेशन के टाइम पे सी एस ए बी में छत्तीस हज़ार पाँच सौ रुपये और सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये अपनी कैटेगरी के हिसाब से सबमिट करने होंगे। लेकिन मान लो अगर आपको सीट मिलती है जोसा में और उस सीट को आप विड्रॉ कर लेते हो कि मुझे ये सीट नहीं चाहिए, तो आपने जो सीट एक्सेप्टेंस फ़ीस पे कर रखी है वो ट्रांसफ़र कर दी जाएगी सी एस ए बी को और आपको सिर्फ पंद्रह सौ रुपये ही पे करने होंगे, ठीक है। तो ये डिफरेंट डिफरेंट केस है, इन केसेस के हिसाब से ही आपको सी एस ए बी में पार्टिसिपेशन फ़ीस पे करनी है। इसके बाद जो नेक्स्ट केस है उसमें ये बताया जा रहा है कि अगर कोई स्टूडेंट ऐसा है जिसे S C S T category से सीट मिलती है जोसा काउंसलिंग में और वो सीट एक्सेप्टेंस फ़ीस भी पे कर देता है, लेकिन उसकी सीट कैंसिल हो जाती है या फिर वो सीट विड्रॉ कर लेता है या फिर वो रिपोर्ट नहीं करता है, तो फिर उस स्टूडेंट को सी एस ए बी में पार्टिसिपेट करने के लिए जनरल कैटेगरी में आके इक्कीस हज़ार पाँच सौ रुपये पे करने होंगे, ठीक है। इसके बाद मान लो कोई स्टूडेंट ऐसा है जिसे सीट मिलती है जोसा की काउंसलिंग में S C S T category से और वो रिपोर्ट भी कर देता है, फीस भी सबमिट कर देता है, अपनी जो कैटेगरी है वो सी एस ए बी की काउंसलिंग में जनरल में चेंज करना चाहता है, तो फिर उस स्टूडेंट को fifty six thousand five hundred rupees pay करने होंगे जनरल कैटेगरी में आके, ठीक है। ये जो लास्ट की केस है इसमें एस सी एस टी वाले में एन ए एन ए लिखा हुआ है, वो इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि ये सारे स्टूडेंट जनरल कैटेगरी में कंसीडर कर लिए जाएंगे, ठीक है ना, क्योंकि उनके जो सर्टिफिकेट हैं वही सही नहीं है। अब जब सर्टिफिकेट सही नहीं है तो आपको जो सीट है वो जनरल में ट्रांसफ़र हो जाएगी, तो फिर आपको फीस जो है वो जनरल के हिसाब से पे करनी होगी। तो ये सारे केसेस हैं, आप जिस भी केस के अंदर आते हो, मैक्स ऑफ द स्टूडेंट जो होते हैं वो या तो नंबर वन के अंदर आते हैं या फिर जो नंबर फोर पे केस बता रखा है उसके अंदर आते हैं, तो उन्हें इसी के हिसाब से अपनी फ़ीस पे करनी होगी। एंड ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन थी C S A B 2020 के बारे में। होपफुली आपका कोई भी डाउट अब नहीं बचा होगा C S A B counselling के बारे में। सी एस ए बी के बारे में मैंने ए से लेके जेड तक की पूरी इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करा दी है। जब इसकी ऑफिशियल डेट्स आ जाएंगी तो हम आपको एक डिटेल वीडियो बना के देंगे, जिससे आपको चॉइस फिलिंग में भी काफ़ी मदद मिलेगी। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर आप हमारी हेल्प भी ले सकते हैं चॉइस फिलिंग के लिए। ये वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक जरूर करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा इस वीडियो को। अगर कोई डाउट रह जाता है स्पेशल राउंड के बारे में अभी भी तो कमेंट सेक्शन पे मेंशन करिए, आपके सभी सवालों का जवाब दिया जाएगा, आपके डाउट्स जो हैं वो क्लियर किए जाएंगे। मिलता हूँ दूसरे वीडियो पर, तब तक के लिए चलता हूँ, दीजिए इजाज़त, जय हिंद।